So hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे। तो अभी मैंने रिसेंटली मारुति सुजुकी सियाज के Delta as well as Zeta variant पर रिव्यू अपलोड करा था और बहुत से कॉमन कमेंट्स मुझे यही लग रहे थे और डीएम्स भी आ रहे थे कि यार हमारे लिए कौन सा वेरिएंट बेस्ट रहेगा। सो आज मैं आपके लिए डेल्टा वर्सेस जेटा पर डिटेल्ड कंपैरिजन लेकर आया हूँ। तो पहले तो मैं आपको दोनों के प्राइस डिफरेंस बता देता हूँ। सो अगर एक्स शोरूम प्राइस डिफरेंस की बात करें तो डेल्टा से जेटा पर आपको जाना है तो सेवेंटी थाउजेंड ज़्यादा पे करना पड़ते हैं एंड वही ऑन रोड आपको सेवेंटी फाइव थाउजेंड ज़्यादा पे करना पड़ेंगे। तो आप में से कोई भी सियाज लेने का प्लान कर रहा है तो आज की वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। And Delta as well as Zeta में जो कोई कंफ्यूज्ड है वो आप वीडियो एंड तक देखोगे तो कंक्लूजन में पता चल ही जाएगा। तो चैनल पर कोई भी नया है तो रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। So without wasting time let's start the video. So this one is Delta in white colour. Keys आप इसकी देख सकते हैं, आपको नॉर्मल लॉक अनलॉक फीचर के साथ ही मिलती है। कीलेस एंट्री जैसा कोई भी फीचर प्रोवाइड नहीं करा है डेल्टा वेरिएंट में। वहीं जेटा की बात करें तो ये प्रीमियम सिल्वर कलर में अभी आपके सामने एंड कीज़ पर आप देख सकते हैं लॉक अनलॉक फीचर तो मिलते हैं, साथ ही बूट ओपन करने का भी फीचर आपको इसी पे मिल जाता है और इसमें कीलेस एंट्री प्रोवाइड करी है। वहीं इसके हेडलैम्प्स की बात करें तो आपको नॉर्मल येलो प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिलते हैं विद टर्न इंडिकेटर्स एंड इसमें आपको डी आर एल्स नहीं मिलते हैं। वहीं फॉग लैम्प्स आपको हेलोजन मिलते हैं विद ब्लैकआउट ट्रीटमेंट एंड ये सिल्वर सराउंडिंग्स आप देख सकते हो। वहीं जेटा में आपको व्हाइट प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स मिल जाते हैं with LED D R Ls, day time running light. And उसी के नीचे अगर फॉग लैम्प्स की बात करें तो आपको इसमें एलईडी फॉग लैम्प्स मिलते हैं with blackout treatment and silver insert. बाकी अगर हम Delta as well as Zeta के इंजन स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो सेम मिलता है 1.5 लीटर का, जो 103 बी एच पी की पावर प्रोड्यूस करेगा एंड 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क। एंड वहीं Sigma, Delta, Zeta and alpha चारों वेरिएंट में आपको length, width, height as well as ground clearance same ही मिलने वाला है, उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं रहने वाला। बट अगर डेल्टा वेरिएंट के डोर की बात करें तो आप देख सकते हैं आपको बॉडी कलर में मिलते हैं, इसमें रिक्वेस्ट सेंसर प्रोवाइड नहीं करा है, सिंपल ही मिलते हैं। वहीं जेटा में देखें तो आपको यहाँ पर क्रोम डोर हैंडल्स मिलते हैं विद रिक्वेस्ट सेंसर, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जेटा वेरिएंट में आपको कीलेस एंट्री प्रोवाइड करी है। टायर साइज़ की बात करें तो one eighty five by sixty five R fifteen inches के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं विथ एलॉय व्हील्स डेल्टा से ही प्रोवाइड करें हैं। फ्रंट में है मैकफर्सन स्ट्रट एंड रियर में टॉर्सन बीम सस्पेंशन। वहीं जेटा में भी one eighty five by sixty five R fifteen inches के ट्यूबलेस टायर मिलते हैं with alloy wheels and suspension. इसके सारे वेरिएंट्स में सेम रहने वाले हैं, फ्रंट में मैकफर्सन एंड रियर में torsion beam. Talking about the tail lamps, Delta में मिलते हैं normal halogen tail lamps, but इसे आप आफ्टर मार्केट एलईडी भी करवा सकते हैं। एंड वही जेटा में देखें तो आपको split shaped LED tail lamps मिलते हैं जो कि बीएमडब्ल्यू टाइप है एंड नाइट में काफ़ी ज़्यादा अच्छी विजिबिलिटी देते हैं ये। एंड वहीं नीचे देखें डेल्टा में तो आपको रिफ्लेक्टर्स विद सिल्वर इंसर्ट मिल जाते हैं, रिवर्स पार्किंग सेंसर मिलते हैं जो कि स्टैंडर्ड फीचर है, बट इसमें आपको कैमरा नहीं मिलता है, बट आप वो भी शोरूम से ही एज एन एसेसरी इंस्टॉल करा सकते हैं। वहीं जेटा में देखें तो same reflectors and silver insert मिलता है, यहाँ पर आपको पार्किंग सेंसर्स भी मिल जाता है। साथ ही जेटा वेरिएंट में बस रिवर्स पार्किंग कैमरा ही एड ऑन हुआ है।
डोर्स की बात करें तो अभी आप डेल्टा वेरिएंट का डोर देख सकते हैं, ब्लैक एंड बेज कलर की थीम मिलती है, सेम वुडन फिनिश है आपको यहाँ पर। एंड वही अभी मैं आपको जेटा का दिखाता हूँ, एक परसेंट भी डिफरेंस नहीं है, same black and beige colour की थीम। यहाँ पर आप वुड, वुडन इंसर्ट देख सकते हैं जो कि सेम आपको डेल्टा वेरिएंट में मिलता है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। अब स्टेयरिंग की बात करें तो आपको दोनों में ही सेम मिलने वाले हैं। इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर भी आप देख सकते हैं, RPM meter, speedometer and centre में एमआईडी। वहीं जेटा में भी देख सकते हैं आपको स्टेयरिंग पर सारे कंट्रोल्स प्रोवाइड करें एंड इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर पूरा सेम मिलता है, एज सच कोई भी डिफरेंस नहीं है इसमें। एंड अब मेनली म्यूजिक सिस्टम की बात करें तो इसमें आपको बेसिक प्रोवाइड करा है, एफएम, रेडियो, ऑक्स, सीडी सब सपोर्ट करेगा, बट टच स्क्रीन नहीं मिलता है। वहीं अगर हम जेटा वेरिएंट की बात करें तो इसमें आपको सेवन इंचेस का touch screen smart infotainment system मिलता है जो कि एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले जैसे सारे फीचर सपोर्ट करेगा। एंड इसे आप चाहे तो डेल्टा में आफ्टर मार्केट भी लगवा सकते हैं। ड्राइवर रियर व्यू मॉनिटर भी स्क्रीन पर शो करता है जेटा वेरिएंट में। बाकी talking about the I R V Ms, normal मिलते हैं डे नाइट फीचर के साथ, और कोई भी फीचर प्रोवाइड नहीं करा है। वहीं इसके अपर वेरिएंट जेटा की बात करें तो इसमें भी आप देख सकते हैं एस ओ एस ऑटो डिमिंग जैसा कोई भी फीचर नहीं है। Rear doors are again same, यहाँ पर आपको पावर विंडो कंट्रोल मिलता है, वन लीटर का बेवरेज होल्डर एंड स्पीकर्स इसमें मिलते हैं। ट्वीटर्स आपको डेल्टा, जेटा, अल्फा कौन से भी वेरिएंट में नहीं मिलते हैं। Inner door handle chrome finish में। वहीं जेटा वेरिएंट की बात करें तो अगेन फुल सेम रहने वाला है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। Wooden finish, inner door handle chrome finish, power window control as well as आपको स्पीकर्स एंड बॉटल होल्डर मिल जाता है। अब मैं बैठ चुका हूँ डेल्टा वेरिएंट के अंदर, बहुत ही अच्छी स्पेस है, जैसा कि मैंने वीडियोस बनाई थी उसमें भी बताया, बेस्ट इन क्लास कंफर्ट मिलता है, leg room, head room perfect है। वहीं जेटा वेरिएंट में भी मैं अभी बैठ चुका हूँ, स्पेस में कोई भी डिफरेंस नहीं। आप मेरा head room as well as leg room check कर सकते हैं। अब अंदर क्या कुछ फीचर्स मिलते हैं, तो डेल्टा में जो केबिन लाइट है आपको सेंटर में प्रोवाइड करी है, वहीं जेटा में साइड में मिलती है, जो कि अभी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। यहाँ पर है rear AC vents and twelve volt का चार्जिंग सॉकेट। जेटा में भी आपको rear AC vents and twelve volt का चार्जिंग सॉकेट नीचे मिल जाता है। बट जैसा कि मैंने आपको बताया कि केबिन लाइट आपको सेंटर की जगह दोनों साइड आपको इंडिविजुअल पैसेंजर्स के लिए प्रोवाइड करिए, right as well as left side. ISOFIX child seat mounts इसमें प्रोवाइड करें, बट सन ब्लाइंड्स नहीं मिलते हैं डेल्टा वेरिएंट में। वहीं जेटा में आपको सन ब्लाइंड्स मिल जाएंगे, जो कि आपके केबिन को बहुत हद तक कूल रखने वाला है। ऑल राइट गाइस, तो यही थी आज की वीडियो। आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। डेल्टा और जेटा में ज़्यादा डिफरेंस नहीं, जैसा कि आपको पता लग गया होगा। एक्सटीरियर की बात करें तो इसमें डी आर एल्स ज़्यादा बढ़ जाते हैं, फॉग लैम्प्स एल ई डी हो जाते हैं, रियर में भी एल ई डी टेल लैम्प्स मिल जाते हैं जेटा में। बाकी एक रिवर्स पार्किंग बढ़ जाता है। इंटीरियर में सबसे बड़ा चेंज ये है कि डेल्टा से जेटा में आपको स्टार्ट स्टॉप बटन मिल जाता है, टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। देन उसके बाद बाकी कंफर्ट, स्पेस, ओवरऑल इंटीरियर पूरा सेम है, सच कोई भी डिफरेंस नहीं है। तो वो आपके ऊपर है कि आप डेल्टा वेरिएंट लेकर touch screen infotainment system fit कराना चाहते हो, रिवर्स पार्किंग कैमरा इंस्टॉल कराना चाहते हो, या फिर डेल्टा वेरिएंट में ही आप सेटिस्फाइड हो। बिकॉज डेल्टा जो वेरिएंट है वो बेस्ट सेलिंग वेरिएंट है। अगर आप बलेनो में देख लो, उसके बाद एस क्रॉस में देख लो या फिर सियाज में, तो वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट माना जाता है बिकॉज जो भी सारे नीडेड फीचर्स है वो उसमें मिल जाते हैं। बाकी टच स्क्रीन ऐसा है कि वो नीड के ऊपर है कि आपको टच स्क्रीन चाहिए, उसमें नेविगेशन चाहिए, एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले जैसे फीचर्स चाहिए। बाकी मैं ये सजेस्ट करूँगा कि आपका बजट कम है तो डेल्टा बेस्ट रहने वाला है। और अगर आप सोच रहे हो कि यार मैं डेल्टा लेकर एसेसरीज लगवा लूँगा उसमें, तो मैं ये बोलूँगा कंपनी फिटेड जो चीज़ रहती है उसकी बात अलग रहती है, तो आप Zeta Variant लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा अगर आपको डेल्टा में एसेसरीज फिट करनी है तो। बाकी डेल्टा वेरिएंट तो आपके लिए बेस्ट है ही। तो यही थी आज की वीडियो। और भी कौन सी गाड़ियों पे कंपैरिजन चाहिए हो तो कमेंट सेक्शन में बता देना। एंड चैनल पर कोई भी नया है तो रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, उसी के पास आपको बेल आइकन मिल जाएगा, उसको प्रेस कर लेना, जिससे आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट मिलते रहेंगे।